हेलो भाई, मैं हूं Sonu Kumar और अभी इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको कार चलाने अगर आपको नहीं आती है तो आप कैसे सीख सकते हो। वैसे तो वीडियो देख के कोई भी गाड़ी चलाना नहीं सीखता है, जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको गाड़ी चलानी बिल्कुल नहीं आएगी। ये मैं पूरा क्लियर ही बता देता हूँ। बस वीडियो देख के आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि हाँ गाड़ी कैसे काम करती है और आपको क्या क्या गलती जो नहीं करना चाहिए, और फर्स्ट टाइम अगर आप चलाते हो तो आपको क्या क्या दिक्कतें आ सकती है वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे ये हमारे भाई साहब हैं, ये पहली बार गाड़ी चलाने वाले हैं, तो मैं आप इसको सिखाऊंगा और आपको वीडियो में देख के वो पता चल जाएगा कि, कि क्या क्या आपको चीज़ जो है गाड़ी में करने चाहिए और क्या क्या आपको नहीं करने चाहिए। तो सबसे पहले आपने कभी गाड़ी तो चलाया नहीं है, फर्स्ट टाइम बैठे हो, जैसे कि मेरा भाई है तो मुझे इसके बारे में पता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपने एडजस्टमेंट के बारे में। जैसे आप पहली बार गाड़ी में बैठ रहे हो तो सबसे पहले अपने हाइट के अकॉर्डिंग और अपने अकॉर्डिंग सीट को एडजस्ट कर लो कि आपको कैसा कंफर्टेबल लग रहा है, कैसे आपको गाड़ी चलाने में सुविधा होगी। तो आप पहले अपने हाइट के अकॉर्डिंग और सीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लो। जैसे ये थोड़ी सी ज़्यादा ही रेस्ट पोजीशन में, इसको थोड़ा सा आगे कर लो, ये तब ठीक है। देख लो इसकी हाइट हाइट अच्छी खासी लंबी है। तो देखो इस जनरली क्या होता है कि आपको ये वाली रेस्ट वाली पोजीशन है, इसके हिसाब से यहाँ पे जो आपकी हाथ है यहाँ पे पहुंचनी चाहिए स्ट्रेट होके। तो इसने थोड़ा सा आगे कर लिया, ये थोड़ा सा पीछे कर लो इसको। हम्म। ये सबसे बेस्ट पोजीशन होती है कि ये आपकी जो हाथ है वो वाली ये आपको यहाँ पे पहुंचनी चाहिए स्टीयरिंग पे, तो जो है वो अच्छा रहता है। तो ये होगी, पहले तो आप सीट के एडजस्ट कर लो अपने हाइट के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्या आपको नॉर्मल जो फर्स्ट डे होता है वो आपको क्या क्या आनी चाहिए। तो देखो यहाँ पे आपको जैसे ये हमारी मैनुअल गाड़ी है तो इसमें आपको तीन पैडल दिख रहे होंगे। देखो ए, बी और सी। जैसे गाड़ी आपको बिल्कुल भी चलाने नहीं आती, मैं वहां से स्टार्ट कर रहा हूँ। A for accelerator, B for brake और सी फॉर क्लच। एक्सेलेटर को बहुत जगह रेस पैडल भी बोलते हैं, एक्सेलेटर पैडल भी बोलते हैं, तो वो अलग अलग लैंग्वेज है, आप अपना अच्छे से देख लो। एक्सेलेटर है, ब्रेक ब्रेक है, उसके बाद क्लच है। तो देखो ये हो गई तीन मेन चीजें गाड़ी की। इसको जो ऑपरेट करना सीख जाता है वो गाड़ी के लिए बहुत ही अच्छा मास्टर बन जाता है। उसको आप बहुत ही अच्छे से सीख लो तो ये आपको गाड़ी चलाने में सबसे ज्यादा मेन रोल जो है यही तीनों चीज प्ले करने वाले हैं। तो ये आपको तीन चीज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये एक्सेलेटर है, एक्सेलेटर जो है गाड़ी को स्पीड और रेस देने के काम आता है, ब्रेक तो गाड़ी रोकने के काम आता है, क्लच जब भी आप क्लच को यूज कर रहे हो तो उस टाइम जो है आपको गाड़ी के गियर चेंज करने टाइम ये वाली क्लच की यूज लेना है जो थर्ड में है। और आपको थोड़ा सा वहाँ ऊंचा टाइप का दिख रहा होगा, वो डेड पेडल है। अगर आप हाईवे वगैरह में गाड़ी चला रहे हो वहाँ ज़्यादा एक्सेलेटर और ब्रेक क्लच देने का जरूरत नहीं होता, तो वहाँ पे आप पैर रख के आराम से आराम ले सकते हो, अपने पैरों को आराम दे सकते हो। तो ये हो गई क्लच, ब्रेक और एक्सेलेटर के बारे में।
ये होती है गाड़ी की स्टेयरिंग व्हील। जितना आप इसको रोटेट करोगे, आजकल की गाड़ियों में पावर स्टेयरिंग व्हील ज़्यादा मिल रहा है आपकी आने वाली गाड़ियों में, तो आप आराम से इसको रोटेट करके हल्का सा ही रोटेट करने में बहुत इफेक्टिव रहती है, तुरंत गाड़ी घूम जाती है। वो हमारी गियर नोब है और ये हमारी हैंड ब्रेक है। तो चलो सबसे पहले मैं बता दूं, ये हमारी पुश स्टार्ट स्टॉप बटन वाली गाड़ी आती है। देखो ना, इसके चाबी दिखाओ, तो देखो इसमें आपको ये वाली चाबी मिल जाती है। आजकल की पुश स्टार्ट स्टॉप बटन वाली गाड़ियों में जितने भी आती है इस टाइप की चाबी मिलती है। तो देखो इसको सिर्फ गाड़ी में रखना होता है और उसके बाद एक बार प्रेस करो। एक बार प्रेस करने से हमारी जो है इंफोटेनमेंट्स वगैरह ऑन हो जाते हैं। सिर्फ इंफोटेनमेंट और साउंड वगैरह में जो है वो आप ऑन हो जाते हैं। दोबारा जैसे ही प्रेस करोगे, देखो जैसे दोबारा प्रेस करोगे तो हमारी एसी वगैरह और ये जो है टेकोमीटर और स्पीडोमीटर वगैरह, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह वो हमारी ऑन हो जाती है। और जैसे ही क्लच दबाओ, क्लच दबा के जैसे आप एक बार प्रेस करोगे इसको तो ये हमारी इंजन ऑन हो जाती है। तो ये हो गई, तीन बार इसको प्रेस करना होता है, क्लच हटा। अगर आपको गाड़ी को बंद करना है तो आप इसको दोबारा प्रेस कर दो, ये गाड़ी बंद हो जाएगी। जैसे पैराटम आजकल की गाड़ियों में क्या होता है कि जब तक आप क्लच नहीं दबाओगे गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। आप इसको तीन बार प्रेस करते रहोगे, ये गाड़ी एक बार एमआईडी ऑन होगी, एक बार इंफोटेनमेंट ऑन होगा और गाड़ी ऑन आपकी इंजन नहीं होगी। जब तक आप क्लच को नहीं दबाओगे तब तक ये गाड़ी की इंजन नहीं होगी। तो आपको अगर इंजन स्टार्ट करना है तो आप पहले क्लच को दबाओगे, उसके बाद ये वाली बटन को दबाओगे, तो इससे क्या है इंजन स्टार्ट हो जाती है। और हमेशा याद रखना कि हैंड ब्रेक हमारी लगी हुई होनी चाहिए और गियर जो है न्यूट्रल में होना चाहिए, तभी गाड़ी को स्टार्ट करें। ये फर्स्ट जो फर्स्ट बार जो ड्राइव करते हैं उन लोग के लिए मैं बता रहा हूँ। तो चलो अब हम इसको गाड़ी चलाना सिखाते हैं। तो ये हो गई इसकी फर्स्ट डे है। तो आप लोग जो भी फर्स्ट डे के लिए वीडियो देख रहे हैं उन लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। सबसे पहले अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है सीट को, और उसके बाद आपने स्टेयरिंग को भी अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है। जैसे इसमें टिल्ट और टेलीस्कोपिक, टेलीस्कोपिक नहीं मिल रही है, इसमें आपको टिल्ट ही करने का देखो ऑप्शन मिलता है, ऊपर नीचे। यहाँ से आपको ये वाली एडजस्टमेंट करना है। तो जैसे अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लो इसको, ये हो गया। देखो ये इसने सबसे ऊपर कर ली। मैं प्रेफर करूंगा कि सबसे नीचे आप रखो इसको, ताकि ये जो है आपको विजिबल होते रहे, ज्यादा से ज्यादा आपको रोड जो आगे दिखती रहे। उसके बाद आप यहाँ से लॉक कर लो।
तो ये सबसे अच्छा पोजीशन होता है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा विजिबिलिटी आगे की बनी रहे। उसके बाद आप गाड़ी को स्टार्ट करो। स्टार्ट करने से पहले आप, मैं गियर के बारे में बता रहा हूँ। क्या आपको गियर पता है सब?
हम्म।
हम्म। तो देख लो इसको, ये मेरे साथ आगे बैठता है, इसीलिए इसको गियर के ट्रांसमिशन वगैरह बारे में पता है कुछ कुछ। तो सबसे पहले आप देख लो, ये मैनुअल गाड़ी में ज़्यादातर फाइव गियर और छह गियर आते हैं। तो देखो इसमें हमको फाइव गियर मिलते हैं। सबसे फ़र्स्ट गियर जो है वो आपको देखो इधर से ऐसे लगता है। देखो देखो इसमें टोटल पाँच गियर है और एक रिवर्स गियर है। देखो आपको दिख रहा होगा R four reverse, one two three four five. तो जैसे गियर का काम क्या होता है कि गाड़ी के उस टाइम के साथ स्पीड बढ़ाना होता है, तो गियर जो हमारी स्पीड बढ़ाने में काम आती है। तो सबसे पहले देखो ये वन दिख रहा है आपको, तो इसका मतलब ये one gear number one two three four five. और सिक्स भी गियर होता है वो और भी गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है, इसमें हमारी फाइव गियर ही है। तो यहाँ फाइव नंबर वन पे आप देख लो, जब भी गाड़ी स्टार्ट होगी तो फ़र्स्ट गियर से ही गाड़ी स्टार्ट होगी, पता है ना। उठेगी गाड़ी तो फ़र्स्ट गियर में स्टार्ट होगी। स्टार्ट होगी मतलब कि वो जो आप गाड़ी को उठाओगे, गाड़ी को आगे चलने के लिए रेडी रखोगे तो फ़र्स्ट गियर में ही चलेगी। नहीं तो आप नए नए जो ड्राइवर होते हैं वो गलती ये करते हैं कि कोई भी गियर पे स्टार्ट करके आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं। तो उससे क्या होता है, गाड़ी की इंजन पे भी लोड पड़ता है और गाड़ी जो है फ़र्स्ट ड्राइवर जो first drive first time drive करते हैं उससे गाड़ी बढ़ती भी नहीं है, गाड़ी बंद हो जाती है। तो सबसे पहले आप फ़र्स्ट गियर में डालोगे गाड़ी को, तो सबसे पहले आप ये करो कि अपने गाड़ी में, बंद गाड़ी में आप अपने गियर का प्रैक्टिस कर लो कि फ़र्स्ट गियर क्या है, सेकंड गियर क्या है, थर्ड गियर क्या है। और उसके बाद आप अपना प्रैक्टिस करने के बाद आपको अगर पता चल जाए कि हाँ मुझे पता चल गया कि फ़र्स्ट गियर की प्लेसिंग किधर है। देखो फर्स्ट मैं बता देता हूँ, फ़र्स्ट गियर देखो आप सबसे फोर्स लगाओ, सबसे कॉर्नर तरफ़ जाओ अपने लेफ़्ट साइड ऐसे, उसके बाद आगे करो, ये होगा ये हमारी फ़र्स्ट गियर। उसके बाद आप इसको पीछे लाओ, लूज छोड़ो, उसके बाद ऐसे करके पीछे लाओ, ये हमारी सेकंड गियर। और जैसे ही गाड़ी की गियर को आप ऐसे लूज करोगे आगे की तरफ़, यह वापस से अपने आप नॉर्मल पोजीशन पे आ जाती है, मतलब न्यूट्रल पे आ जाती है। न्यूट्रल को जानने के लिए सबसे पहले आप ये करो कि देखो लेफ़्ट राइट गियर की गियर नॉब को लेफ़्ट राइट करके देखो, उससे पता चल जाता है हमारी गाड़ी न्यूट्रल में है कि नहीं। और बहुत कोई तो ये ऐसे चेक करते हैं कि आगे पीछे करके देख लेते हैं कि हो रहा है कि नहीं, तो वो गलत तरीका है, उससे आपकी गाड़ी की न्यूट्रल चेक नहीं होगी। सबसे अच्छा तरीका ये है कि ऐसे आप लेफ़्ट राइट करो, उससे आपको पता चल जाएगा गाड़ी न्यूट्रल में है। तो फ़र्स्ट गियर हमारी ऐसे लगती है, सेकंड गियर आप सीधा ला के लगा सकते हो, थर्ड गियर आप ऐसे जा सकते हो, फोर्थ गियर जस्ट उसके पीछे है, फिफ्थ गियर जो है आपको देखो सीधा करना है, सबसे राइट तरफ़ जाना है, उसके बाद ऊपर कर देना है, ये होगा हमारी फिफ्थ गियर। और आपको रिवर्स गियर लगाना है तो ऐसे करके आप वापस न्यूट्रल लाके इधर लाके पीछे कर सकते हो, ये हमारी गाड़ी जो है वो रिवर्स लग जाती है। चलते टाइम कभी भी रिवर्स गियर नहीं लगेगी, आप लगाओगे फिर भी नहीं लगेगी, गाड़ी की गियर थोड़ी सी आवाज करेगी बट वो रिवर्स गियर इंगेज नहीं होगा। ये हो गई गाड़ी के गियर के बारे में।
और यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है। तुमको आता है हैंड ब्रेक एंगेज करना? देखो जैसे ये हमारी गाड़ी की हैंड ब्रेक जो ऊपर है, एक बार गाड़ी स्टार्ट कर लो, बहुत गर्मी हो रही है। तो ये होगी मैनुअल हैंड ब्रेक। अब आप आपकी गाड़ियों में ऑटोमेटिक हैंड ब्रेक आता है, मतलब कि वो बटन वाली हैंड ब्रेक आ जाती है, इलेक्ट्रिक वाली। तो देखो ये जैसे हमारी हैंड ब्रेक है, जैसे आप इसको ऊपर खींचोगे तो ये हमारी इंगेज की हुई है, मतलब लगी हुई है हैंड ब्रेक। अभी गाड़ी जो है आगे पीछे नहीं ढलकेगी। जैसे हम इसको हटा देते हैं, मतलब नीचे कर देते हैं, तो गाड़ी आगे पीछे अगर ढलाव में खड़ी रहेगी तो या तो आगे जाएगी या तो पीछे चल जाएगी, ढुलक जाएगी, जिधर साइड स्लोप होगा। तो देखो देखो सबसे इसको इंगेज करने के, इसको लगाने का तरीका ये होता है कि पकड़ो आप, इसको हटाओ, देखो इसको बहुत ताकत लगा करने में, जबकि इसको बिल्कुल भी ताकत नहीं लगती है इसको हटाने में। जैसे हैंड ब्रेक हटाना है तो देखो मैं बताता हूँ, थोड़ी सी ऊपर की ओर खींचना है इसको, थोड़ा सा ऊपर, उसके बाद दबाना है इसको ऊपर खींच के, हाँ, इसके बाद ऐसे दबाना है, उसके बाद इसे छोड़ देना है। ये नॉर्मल हो जाती, बहुत ही आसानी से लगेगी। बहुत किसी को हैंड ब्रेक लगाना स्पेशली लड़कियों को नहीं आता है, तो देख लो ये बहुत ही ईजी तरीका है। अगर आपको हैंड ब्रेक इंगेज करना है तो देखो इंगेज करने के लिए आप इसको बटन को प्रेस करना और ऊपर कर देना और इसको छोड़ देना। ये हो गई हमारी गाड़ी की हैंड ब्रेक इंगेज। ये सही तरीका होता है। और आपको गिराना है तो उसको थोड़ा सा ऊपर उठाओ, हल्का सा एकदम ऊपर उठाओ, थोड़ा सा उठेगी, उसके बाद इसकी बटन को प्रेस करो ऐसे और थोड़ा सा जाके नीचे कर दो। ये हमारी हैंड ब्रेक जो हट चुकी है। बाकी हैंड ब्रेक लगाने के लिए आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, वो भी लग जाती है, उसे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये होगी नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। तो चलो अब मैं इसको सिखाता हूँ फर्स्ट डे में। तो सबसे पहले अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, स्टीयरिंग को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना। उसके बाद वो होगी फर्स्ट वाली, उस सबसे कॉर्नर वाली उस साइड में, राइट साइड में स्लेटर, देख लो स्लेटर, ब्रेक और क्लच, वो तीनों आपको पता बहुत ही जरूरी है। ये तीन चीज लेना है तो भी आप सीख पाओगे। उसके बाद अपने अनुसार ORVM को एडजस्ट करना, वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ORVM को एडजस्ट कर लो, वहाँ से हमारी ORVM भी एडजस्ट हो जाती है। अगर आपको ORVM adjust करना नहीं आता तो मैं बता देता हूँ। जैसे देखो यहाँ पे आपको ये वाली बटन दिख रही है लेफ्ट राइट, इसको आप जैसे ही करोगे, देखो इधर साइड अगर आप लेफ्ट कर लोगे तो वो लेफ्ट साइड की ORVM के कंट्रोल्स मिल जाएंगे आपको, ऑपरेट होने लगेंगे। और राइट साइड करोगे तो ये राइट साइड की अप एंड डाउन होने लगेगी। आप जैसे भी एडजस्ट करना है अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लो, कर लो अपने हाथ इस साइड की।
तो ये हमारी जो विटारा ब्रेजा है, इसमें यहाँ पे आपको मिल रहा है कंट्रोल करने का। बाकी जो स्विफ्ट डिज़ायर वगैरह में रहता है तो आपको वहाँ पे नोब मिल जाता है, छोटा सा जॉयस्टिक टाइप का मिल जाता है, वहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो ओ को। और अपने अपने अकॉर्डिंग I R V M को भी एडजस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लो, जो आपको प्रॉपर पीछे दिखना चाहिए कि पीछे से क्या गाड़ी आ रही है, नहीं आ रही है, यहाँ से आप सेट कर लो। उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे मैं फ़र्स्ट गियर लगाऊँ, देखो मैं बताता हूँ, जब भी गियर लगेगी या गियर चेंज होगी, अप या डाउन, वन से टू या टू से वन में जाओगे तो सबसे पहले आपको क्लच दबाना है। क्लच दबाओ, क्लच दबा दिया, क्लच पूरा का पूरा ही दबाना है, जहाँ तक आप देख लो कि आपकी पैर जो है पूरा टच होना चाहिए, आगे की जो पोर्शन है वहाँ तक टच होना चाहिए, तभी आपकी गियर जो है इंगेज होगी। अगर आप हल्की सी भी क्लच को छोड़ के रखोगे तो जो आपकी गियर है बहुत ही टाइट टाइप की आपको फील होगी, पूरा टाइट फील होगा, जिससे कि इंगेज करने में दिक्कत होगा, गियर जल्दी से लगेगी नहीं। वहीं आप पूरी अच्छे से क्लच को दबा के रखोगे तो गियर जो है बहुत ही अच्छे से लग जाएगी। चलो फर्स्ट गियर लगाओ, ये फर्स्ट गियर लगा लिया, तो चलो चलने के लिए रेडी हो? तो चलो क्लच दबाओ। सबसे पहले आपने नए ड्राइवर यही गलती करते हैं कि हैंड ब्रेक को इंगेज करके छोड़ देते हैं। तो सबसे ज्यादा ध्यान इसी बात का रखना कि सबसे ज्यादा गलती यही लोग करते हैं फर्स्ट टाइम में कि हैंड ब्रेक को लगा के छोड़ देते हैं। हैंड ब्रेक हटाओ, उसके बाद फर्स्ट गियर देना है और चलते रहना है। एक और गलती मैं आपको बताता हूँ यहाँ, और भी ये होता है कि जैसे गाड़ी मैंने तिरछी लगा के छोड़ दी थी और टर्न करके छोड़ दिया था टायर को, तो आप टायर की प्रॉपर प्लेसिंग देख लो कि गाड़ी किधर टायर की जो डायरेक्शन है किधर मुड़ी हुई है वो देख लो, नहीं तो आप जैसे ही जाओगे आगे जाके ठोक दोगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि टायर हमारी इधर मुड़ी हुई थी। तो आप देख लो स्टीयरिंग व्हील से पता कर लो स्टीयरिंग व्हील की टायर किधर है, एक बार टर्न करोगे तो पता चल जाएगा। बाकी आप बाहर निकल के भी झाँक सकते हो कि टायर जो है आपको किधर है, ठीक है। इससे आपको स्टीयरिंग जो है, ये हमारी स्टीयरिंग जो है सेंटर पे आ जाती है। तो सेंटर पे देखो आप एक बार मैं ऐसे भी टर्न कर लूँगा तो आपको लगेगा कि ये स्टीयरिंग सीधी है, बट ऐसा नहीं है, स्टीयरिंग पूरी की पूरी इधर टर्न की हुई है। तो देखो ये हो गया पूरी स्टीयरिंग सीधी। अब चलो फर्स्ट गियर लगाओ, चलो ब्रेक दबाओ, क्लच दबाओ, ब्रेक दबाओ। देखो एक और चीज मैं बता देता हूँ, जैसे ही आपको मैं बताऊं, यहाँ आप देखो, हटाओ, छोड़ो, देखो ये आप देख रहे हो इसने चप्पल खोल लिया है और खाली पैर चला रहे हैं। तो ठीक है, जैसे ही आपको कंफर्टेबल लगता है आप वैसे चला सकते हो। तो सबसे पहले आप चप्पल पहन लो, चप्पल पहन लो, मैं बताता हूँ। जैसे देखो, अगर आप क्लच पे फर्स्ट गियर में क्या होता है कि आपको हमेशा क्लच से ही सीखना चाहिए। जब तक एक दो दिन, एक दो दिन आपको क्लच और एक्सेलेटर के साथ देखना चाहिए, क्लच को ही ज्यादा यूज करना चाहिए, एक्सेलेटर को थोड़ा कम यूज करना चाहिए जो फर्स्ट टाइम गाड़ी चला रहे हैं। देखो तो क्लच को पैर रखने का सही, सबसे सही तरीका ये होता है कि आप जो हील को है नीचे टच करो, नीचे टच करो और सिर्फ फिंगर्स जो है आगे से जो थंब है वो उससे आप प्रेस करो। हमेशा जो है वो पैर जो है ये पोजीशन पे रहेगी, ये पोजीशन पे हमेशा सिर्फ ऊपर वाली जो है वो ऊपर नीचे होगा और हमेशा ये वाली लेग जो है क्लच के लिए बुक रहेगी और वो, वो वाली पैर जो है एक बार एक्सेलेटर एक बार क्लच। मैं दिखा देता हूँ, हट जाओ उस साइड से। जैसे आप देख लो, पैर आपको हमेशा ये वाली पोजीशन पे रखना है, ऐसे ऐसे रख के आप इसको ऐसे प्रेस करोगे और ये वाली जो पैर है ये भी आपको सेम पोजीशन पे रहेगी ऐसे, और एक बार एक्सेलेटर और एक बार ब्रेक, यही वाली पैर जो एक्सेलेटर और ब्रेक पे काम आएगी। आप इसी से यूज लोगे दोनों को। बाकी ये वाले जो है लेफ्ट लेग हमेशा जो है वो क्लच के लिए बुक रहेगी, ये कहीं भी नहीं जाएगी। ये वाली पैर जो है हमेशा क्लच पे ही रहेगी, आप ये हमेशा ध्यान रखना। अब जैसे ही आप राइट वाली लेग को इधर उधर करोगे तो आपकी जो एक्सीडेंट होने के चांसेस है बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे, आपसे ये ऐसे गाड़ी चलेगी ही नहीं। तो हमेशा इस पे एक्सेलेटर और ब्रेक को यूज करना है और इससे क्लच को यूज करना है। तो देख लो, चलो बैठो, समझ में आ गया ना? गियर लगाना है, हैंड ब्रेक आप अभी ढुलका दे रहे हो, हैंड ब्रेक आप अभी हटा दे रहे हो। अगर आपकी स्लोप में गाड़ी खड़ी रहेगी तो हैंड ब्रेक हटाने के बाद गाड़ी जो आपको आगे या पीछे ढलक सकती है और दूसरे को जाके लग सकती है। तो आप उसके साथ साथ ब्रेक पे भी पैर रखो, ये बहुत ही अच्छी हैबिट होती है। ब्रेक दबाने से क्या होता है कि जैसे आप हैंड ब्रेक हटा लो तो गाड़ी आपके आगे पीछे नहीं ढुलकेगी। अगर यहाँ पे स्लोप वगैरह नहीं है तो आप ऐसे चला सकते हो। चलो चलो।
आपकी पैर जो है हमेशा नीचे लगी हुई होनी चाहिए। उससे क्या होता है कि आपको क्लच जो है आराम से प्रॉपर सही ढंग से छूटता है। उसके बाद देखो। ऐसे आप चला सकते हो। बाकी जो स्टेयरिंग है, स्टेयरिंग पकड़ने के भी अलग अलग टेक्निक होते हैं, उससे आप पकड़ोगे तो उस तरह जो गाड़ी चलाने में थोड़ी सी आपको अलग सी सुविधा मिल जाएगी, जो फ़र्स्ट टाइम गाड़ी ड्राइव करते हैं ना उनके लिए। तो ज़्यादातर यहाँ पकड़ना ज़्यादा बेटर रहता है, इस पोजीशन में पकड़ना। आप यहाँ पे भी पकड़ सकते हो, दोनों सेंटर में भी। तो ये सबसे अच्छी तरीकी है कि ये यहाँ आप यहाँ पकड़ो। जो फ़र्स्ट टाइम ड्राइव करते हैं ना उन लोग के लिए ज़्यादा बेटर ये होता है। जैसे मैं आपको फ़ील्ड में सिखा रहा हूँ, ऐसे वाले फ़ील्ड में तो ये हमारी अभी गाड़ी गोल गोल ही घूमेगी, ये फ़र्स्ट गियर में और सेकंड गियर में ही चलेगी। तो ये फ़र्स्ट डे के लिए बहुत ही ज़्यादा इनफ है, इतना चीज़ सीखना। बहुत ही ज़्यादा आप इतना चीज़ सीख जाते हो तो बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच. अगर आपको ये वाली वीडियो और भी आगे चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं आगे पार्ट्स बनाते रहूँगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.